हेलो दोस्तों, मेरा नाम है Rv. आज इस वीडियो के अंदर मैं आप सभी के लिए लेकर आया हूँ दो बहुत ही ज़्यादा सस्ते बजट मोबाइल्स। एक मोबाइल है रेडमी की तरफ से रेडमी का 8a Dual और दूसरा है इन्फिनिक्स की तरफ से इन्फिनिक्स का Hot 8, जो इन्फिनिक्स का सबसे पॉपुलर मोबाइल है। तो इस वीडियो में मैं इन दोनों मोबाइल्स में कंपैरिजन करके आपको बताऊंगा इन दोनों में क्या-क्या कमियां हैं, क्या-क्या अच्छाइयां हैं और आपको इन दोनों में से कौन से लेना चाहिए। तो वीडियो को आप एंड तक देखते रहिएगा, बिल्कुल भी स्किप मत करिएगा। Hot 8 की कीमत अब 8000 के आसपास है। तो जैसे ही आप इसको अनबॉक्स करते हैं सबसे पहले रखा हुआ मिलता है मोबाइल। डिटेल लुक हम अभी देखेंगे, उससे पहले देख लेते हैं कुछ यूज़र मैनुअल रखे हुए हैं। इसके बाद मिलता है ये कवर, जिसकी क्वालिटी आपको नॉर्मल दी गई है। इसके बाद मिलता है ये स्क्रीन गार्ड, जिसको आप खुद से लगा सकते हैं, ये चीज़ काफ़ी अच्छी है, दिया गया है। इसके बाद मिलती है एक डेटा केबल। दोस्तों डेटा केबल की लेंथ और क्वालिटी दोनों सही हैं, लेकिन इसमें एक कमी यह है आपको टाइप सी केबल नहीं मिलती। ये mobile type C cable support नहीं करता। इसके बाद आपको आखिर में रखा हुआ मिल जाता है ये वाइट कलर में चार्जर, जिसके अंदर आपको आउटपुट मिलता है 5 वोल्ट 2 एम्पियर का। तो इसके साथ आपको सिंपल सा 10 वाट का चार्जर दिया गया है, क्योंकि मोबाइल की कीमत ही काफ़ी कम है, 8000 के आसपास। बाकी ये मोबाइल फास्ट चार्जिंग सपोर्ट नहीं करता, तो आप मार्केट से भी खरीद के एक फास्ट चार्जर इस मोबाइल के साथ इस्तेमाल नहीं कर सकते। तो रेट के हिसाब से देखा जाए तो इस मोबाइल के साथ आपको नॉर्मल ही सामान दिया गया है। चलिए देखते हैं अगर आप इतने ही पैसे Redmi 8a Dual पे खर्च करते हैं तो उस मोबाइल के साथ आपको क्या-क्या दिया गया है। इसकी भी कीमत 8000 के आसपास है। तो जैसे आप अनबॉक्स करते हैं 8a Dual को, इसमें आपको सबसे पहले मिलता है एक मिनी बॉक्स, जिसमें लगा हुआ है एक सिम इजेक्टर टूल। अंदर रखे हुए मिल जाते हैं कुछ यूज़र मैनुअल, लेकिन कमी यह है इसके साथ आपको कवर नहीं दिया गया। ये मुझे इसमें कमी लगी, कवर होना चाहिए था। मोबाइल का डिटेल लुक हम अभी देखेंगे, उससे पहले देख लेते हैं बॉक्स में आपको मिलती है एक डेटा केबल ब्लैक कलर में। दोस्तों इसकी क्वालिटी आपको थोड़ी सी और ज़्यादा बेटर मिल जाती है और इसके साथ आपको ये टाइप सी केबल दी गई है, तो डेटा केबल आपको ज़्यादा अच्छी मिलती है 8a Dual के साथ। आखिर में आपको रखा हुआ मिल जाता है ये ब्लैक कलर में चार्जर, इसके अंदर भी आपको आउटपुट वही मिलता है 5 वोल्ट 2 एम्पियर का। तो इसके साथ भी आपको सिंपल सा 10 वाट का चार्जर दिया गया है, लेकिन फ़र्क यह है ये मोबाइल फास्ट चार्जिंग सपोर्ट करता है, तो आप मार्केट से ख़रीद के एक 18 वाट का फास्ट चार्जर इस मोबाइल के साथ इस्तेमाल कर सकते हैं। तो दोस्तों दो चीज़ों का फ़र्क है, एक है टाइप सी केबल, दूसरा फास्ट चार्जिंग का सपोर्ट। तो रेट के हिसाब से देखा जाए तो कीमत तो दोनों की सेम है, लेकिन ज़्यादा बेटर कंटेंट्स आपको Redmi 8a Dual के साथ मिल जाते हैं। इस चीज़ में 8a Dual ज़्यादा बढ़िया है। चलिए बात कर लेते हैं डिज़ाइन के बारे में। तो इन्फिनिक्स के Hot 8 में आपको प्लास्टिक के टाइप का डिज़ाइन मिलता है, इस पर स्क्रैचेस की प्रॉब्लम आपको मिल जाती है, लेकिन आप देख सकते हैं इसका डिज़ाइन लुक वाइज बहुत ज़्यादा अच्छा लगता है, काफ़ी ज़्यादा शाइनी डिज़ाइन है इसका। बाकी दोस्तों इसमें आपको फिंगरप्रिंट स्कैनर दिया गया है, ये इसकी खूबी है। पीछे की तरफ 3 कैमरे दिए गए हैं, जिसमें पहला है 13 मेगापिक्सल का, दूसरा 2 मेगापिक्सल का, तीसरा दिया गया है low light sensor, front camera है 8 मेगापिक्सल का। कैमरे की परफॉर्मेंस इसके अंदर आपको नॉर्मल मिलती है रेट के हिसाब से। दूसरी तरफ 8a Dual में आपको हार्ड प्लास्टिक के टाइप का डिज़ाइन मिलता है, तो इस पर आपको स्क्रैचेस की प्रॉब्लम Infinix Hot 8 के कंपैरिजन में आपको कम देखने को मिलती है इस पर। तो दोस्तों डिज़ाइन के अंदर वैसे दोनों में आपको क्वालिटी थोड़ी सी ज़्यादा बेटर मिल जाती है 8a Dual में। बाकी लुक वाइज डिज़ाइन ये आपकी पसंद की बात है कि आपको लुक वाइज किसका ज़्यादा अच्छा लग रहा है देखने में। मुझे इन दोनों मोबाइल्स में 8a Dual का डिज़ाइन ज़्यादा पसंद आया। बात करें कैमरे के बारे में तो इसमें भी आपको पीछे की तरफ दो कैमरे दिए गए हैं, जिसमें पहला है 13 मेगापिक्सल का, दूसरा 2 मेगापिक्सल का, फ्रंट है 8 मेगापिक्सल का। इसके अंदर भी आपको रेट के हिसाब से कैमरे की परफॉर्मेंस काफ़ी अच्छी मिलती है। फिर भी इन दोनों मोबाइल्स में आपको ज़्यादा बेटर कैमरा मिल जाता है 8a Dual का ही।
लेकिन Redmi 8a Dual में ये सबसे बड़ी कमी है, इसके अंदर आपको फिंगरप्रिंट स्कैनर नहीं दिया गया, जो Infinix के Hot 8 में आपको मिल जाता है। बात करें डिस्प्ले के बारे में तो Redmi 8a Dual में आपको सवा छः इंच के आसपास डिस्प्ले मिलती है और Infinix के Hot 8 में साढ़े छः इंच के आसपास। तो दोस्तों डिस्प्ले का जो साइज़ है वो आपको Infinix में और ज़्यादा बढ़िया मिल जाता है Redmi से। बाकी दोनों के अंदर आपको I P S H D plus display दी गई है, इस चीज़ में दोनों एक जैसे हैं। बात करें दोस्तों यूज़र इंटरफेस के बारे में तो यूज़र इंटरफेस कुछ इस तरीके से दिया गया है। Redmi 8a Dual में आपको होम स्क्रीन पे ही सारी एप्लीकेशंस मिल जाती हैं। आप ऐसे राइट साइड पे स्वाइप करेंगे आपको सारी ऐप्स मिल जाती हैं। वहीं दूसरी तरफ Infinix के Hot 8 में आप ऊपर की तरफ स्वाइप करते हैं आपको सारी एप्लीकेशंस मिल जाती हैं। इसके अंदर आपको ऐप ड्रॉर दिया गया है। मुझे दोनों मोबाइल्स यूज़र इंटरफेस के अंदर नॉर्मल ही लगे। बाकी आपकी पसंद की बात है कि आपको अंदर से Features देखने में किसके ज़्यादा अच्छे लग रहे हैं। मुझे ज़्यादा स्मूथ बेटर यूज़र इंटरफेस लगा Redmi 8a Dual का। दोनों मोबाइल्स के डिस्प्ले आपको करीब से मैं दिखा देता हूँ बिल्कुल फुल ब्राइटनेस करके। तो सबसे पहले दोस्तों डिस्प्ले का जो डिज़ाइन है वो दोनों में आपको एक जैसा ही मिलता है। दोनों में आपको नॉच वाली डिस्प्ले दी गई है और डिस्प्ले में आपको एजिस बेजल्स भी लगभग बराबर ही मिल जाते हैं। लेकिन अगर आप कलर्स देखेंगे डिस्प्ले के तो वो मुझे दोनों ही डिस्प्ले के काफ़ी अच्छे ही लग रहे हैं। हल्का सा फ़र्क है, 8a Dual के डिस्प्ले के बेटर लग रहे हैं मुझे कलर्स Infinix के Hot 8 के कंपैरिजन में। लेफ्ट साइड से आप देखते हैं दोनों में सिम की ट्रे दी गई है। अच्छी चीज़ यह है दोनों ही मोबाइल्स के अंदर आप दो सिम कार्ड एक मेमोरी कार्ड तीनों चीज़ एक साथ लगा सकते हैं। नीचे की तरफ से आप देखेंगे तो दोनों में charging port, speaker, mic, headphone jack मिल जाता है। Redmi 8a Dual में पहले तो फिंगरप्रिंट स्कैनर की कमी है, दूसरी कमी मुझे इसकी ये लग रही है ये मोबाइल थोड़ा सा हैवी है। Infinix Hot 8 के कंपैरिजन में ये मोबाइल ज़्यादा हैवी है। Infinix आपको थोड़ा सा लाइट वेट मिल जाता है इस मोबाइल के कंपैरिजन में। बाकी दोस्तों 8000 के आसपास Redmi 8a Dual के अंदर आपको मिलती है तीन जी बी की रैम, बत्तीस जी बी की इंटरनल स्टोरेज और Infinix के Hot 8 में आपको 8000 के आसपास मिलती है चार जी बी की रैम, चौंसठ जी बी की इंटरनल स्टोरेज। तो रैम और स्टोरेज आपको Infinix के Hot 8 में ज़्यादा मिल जाती है Redmi 8a Dual से। 8a Dual के अंदर आपको बीस जी बी में मिलती है बत्तीस जी बी में से और Infinix के Hot 8 के अंदर आपको मिल जाती है तिरपन जी बी के आसपास। तो मेमोरी आपको काफ़ी अच्छी दी गई है Hot 8 के अंदर। बाकी दोनों मोबाइल्स के अंदर आपको एंड्रॉइड का नाइन पाई वर्जन दिया गया है, इस चीज़ में दोनों एक जैसे हैं। बात करें दोस्तों बैटरी के बारे में तो बैटरी के अंदर भी ये दोनों मोबाइल्स आपको बहुत ज़्यादा अच्छे मिल जाते हैं। दोनों ही मोबाइल्स के अंदर आपको बैटरी मिलती है पाँच हज़ार एम एच की। इन दोनों मोबाइल्स के अंदर आपको एक दिन का बैटरी बैकअप तो आराम से मिल जाता है और अगर आप एक नॉर्मल यूज़र हैं तो एक दिन से ज़्यादा ही मिलता है। बैटरी के अंदर दोनों बहुत अच्छे हैं। बात करें दोस्तों प्रोसेसर के बारे में तो Redmi 8a Dual में आपको मिलता है स्नैपड्रैगन 439 प्रोसेसर और Infinix के Hot 8 में आपको मिलता है MediaTek का P22 processor. अगर आप एक नॉर्मल यूज़र हैं, आपका बहुत ज़्यादा हैवी यूज़ नहीं है, तो इन दोनों मोबाइल्स के अंदर आपको बिल्कुल भी प्रॉब्लम नहीं आने वाली। लेकिन हैवी यूज़ के अंदर इन दोनों में आपको दिक्कत हो सकती है क्योंकि ये दोनों मोबाइल्स नॉर्मल यूज़ के हिसाब से हैं। जैसा आप व्हाट्सएप, यूट्यूब वगैरह यूज़ करते हैं तो तो बिल्कुल भी प्रॉब्लम नहीं होगी, थोड़ी बहुत गेमिंग के अंदर भी प्रॉब्लम नहीं होगी। तो दोस्तों ये सारी खूबियाँ कमियाँ हैं इन दोनों में।
चलिए बात कर लेते हैं सबसे मेन चीज़ आपको इन दोनों में से कौन से लेना चाहिए कौन से नहीं। तो मैटर ये करता है सबसे पहले तो कि आपको भरोसा किस कंपनी पे ज़्यादा है, इन्फिनिक्स पे या फिर रेडमी पे, और इसके बाद जो आपकी मेन ज़रूरत की चीज़ है वो किस मोबाइल में ज़्यादा अच्छी है। तो देखिए अगर आपके लिए मैटर करता है मोबाइल का डिज़ाइन ही ज़्यादा, तो मैं आपसे कहूँगा आप रेडमी का 8a Dual खरीदिएगा, इसकी डिज़ाइन की क्वालिटी ज़्यादा बेटर है। लेकिन अगर आपके लिए मैटर करती है मोबाइल की रैम और स्टोरेज, तो आप Infinix Hot 8 लीजिएगा, ये मोबाइल आपके लिए काफ़ी अच्छा रहेगा। इसके अलावा दोस्तों अगर आपके लिए मैटर करती है मोबाइल की बैटरी, तो बैटरी में दोनों ही बहुत ज़्यादा अच्छे हैं, आप दोनों में से कोई सा भी ले सकते हैं। लेकिन अगर आपके लिए मैटर करता है मोबाइल का कैमरा, तो आप Redmi 8a Dual लीजिएगा, ये मोबाइल आपके लिए ज़्यादा अच्छा रहेगा। इसके अलावा अगर आपके लिए मैटर करता है मोबाइल का प्रोसेसर, तो प्रोसेसर के अंदर दोनों नॉर्मल हैं, आप दोनों में से कोई सा भी ले सकते हैं। लेकिन अगर आपके लिए मोबाइल में प्रोसेसर ही सबसे ज़्यादा मैटर करता है, आप एक बहुत ज़्यादा हैवी यूज़र हैं, तो मैं आपसे ये कहूँगा आप कोई और सा मोबाइल भी देख सकते हैं। इस बजट में आपको और दूसरे मोबाइल्स भी मिल जाते हैं जिनके अंदर आपको इन दोनों से ज़्यादा अच्छे प्रोसेसर दिए गए हैं। आखिर में दोस्तों अगर आपके लिए मोबाइल का लाइट वेट होना, आपको मोबाइल लाइट वेट पसंद है, इसी के साथ आपको फिंगरप्रिंट स्कैनर चाहिए, तो आप इन्फिनिक्स का Hot 8 लीजिएगा, ये मोबाइल आपके लिए ज़्यादा बेटर रहेगा। तो बैटरी के अंदर और दूसरा प्रोसेसर में, इन दो चीज़ों में दोनों सही हैं, लेकिन इन दो चीज़ों के अलावा 8a Dual के अंदर आपको चार चीज़ें अच्छी मिलती हैं। एक तो डिज़ाइन की क्वालिटी बढ़िया है, दूसरा कैमरा ज़्यादा अच्छा दिया गया है, तीसरा डिस्प्ले आपको क्वालिटी में थोड़ी सी और बेटर मिल जाती है, और चौथा इसके अंदर आपको टाइप सी केबल के साथ फास्ट चार्जिंग का सपोर्ट दिया गया है। तो अगर आपके लिए ये चार खूबियाँ मैटर करती हैं तो आप Redmi 8a Dual ले लीजिएगा। लेकिन इन्फिनिक्स के Hot 8 में भी आपको चार चीज़ें बहुत अच्छी मिलती हैं। सबसे पहला फिंगरप्रिंट स्कैनर दिया गया है, दूसरा ये लाइट वेट है, तीसरा इसके अंदर आपको रैम और स्टोरेज ज़्यादा मिल जाती है इसी कीमत में ही, और चौथा इसके अंदर आपको डिस्प्ले का साइज़ और ज़्यादा अच्छा दिया गया है। तो दोस्तों आप बताइएगा नीचे कमेंट करके आपको चार खूबियाँ Redmi 8a Dual की ज़्यादा पसंद आई या फिर इन्फिनिक्स की, ये चीज़ कमेंट करके ज़रूर बताइएगा। वीडियो आपको पसंद आए तो वीडियो को लाइक कर दीजिए, वीडियो के नीचे जो लाल कलर का बटन उसे दबा के चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिएगा, बेल आइकन भी दबा दिएगा ताकि नई वीडियोस आप तक पहुंचते रहें। इसके अलावा वीडियो अगर आपको हेल्पफुल लगी तो अपने दोस्तों के साथ इस वीडियो को शेयर कर दिएगा व्हाट्सएप फेसबुक पे। मिलते हैं अगली वीडियो में, तब तक के लिए टेक केयर, बाय बाय।